हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल stand BPSC में। आज का सेशन ज़बरदस्त होने वाला है। सभी दोस्तों को good evening to all of you guys. उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग स्वस्थ रहिए। स्वस्थ रहेंगे तभी आपको पढ़ने में मन लगेगा। ठंड का मौसम है, आप लोग देख रहे हैं कितना ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है दोस्त, आवश्यकता से ज़्यादा। फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो ला रहा हूँ, रुकना नहीं है। रजाई में छिप कर भी क्लास करना है, जिस जैसे भी हो वैसे, लेकिन क्लास अपसेंट नहीं करना है। आप अपसेंट करेंगे तो आपको पढ़ने का मन नहीं करेगा। आलसी समय है, इस समय का जो मौसम होता है आलसी। ठंड में वैसे भी किसी को कुछ करने का मन नहीं करता है, जाहिर सी बात है। तो ठंड से बचिए, पढ़ाई कीजिए, खाना खूब खाइए, क्योंकि खाने वाला मौसम होता है। ठंड में सभी लोग अच्छा खासा खाते हैं खाना, ओके। तो चलिए सेहत पर भी ध्यान देकर और पढ़ाई कीजिए। घर से बाहर नहीं निकलना है, मौसम बहुत ख़राब है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन है। दोस्त चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर ज़रूर जुड़ना है। टेलीग्राम पर पीडीएफ पीडीएफ इसका मिल जाएगा और जो भी हम पीडीएफ प्रोवाइड कराते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोई चार्ज वगैरह नहीं, ओके। चलिए पहला क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। इसको थोड़ा और जूम कर लेते हैं। देखिए क्या है कि सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है। तो इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है। तो आराधना जो ए नंबर में लिखा हुआ है बिल्कुल सही लिखा हुआ है। इसमें विलोम बताना है, वृद्ध का विलोम क्या होता है। वृद्ध वृद्ध का विलोम हो जाएगा बालक, ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। कोई कई लोग बोलेंगे किशोर होगा, तो किशोर नहीं होगा, आयोग ने सी राइट आंसर दिया है, ओके। जो आंसर है वही लगाना है आपको। उसके बाद है विद्वान का पर्यायवाची क्या होगा। विद्वान का पर्यायवाची क्या होगा दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मनीषी, ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। विद्वान का पर्यायवाची पता है मनीषी होता है, और विज्ञ भी बोलते हैं और जानकार भी बोलते हैं, याद रखिएगा। माथा ठनकना मुहावरे का सही मतलब क्या होता है। माथा ठकना ठनकना मुहावरे का सही मतलब क्या होता है दोस्तों बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यानी संशय होना, सी राइट आंसर हो जाएगा। संशय होना समझ रहे हैं, जैसे कि उसने सही बातों को जैसे ही घुमाकर पेश किया मेरा दिमाग खराब हो गया, ऐसे बोलते हैं ना जब अचानक कोई बात बोलता है उस सेंस में। चलिए अगला प्रश्न है, क्या है उस विकल्प का चयन करें जो मुहावरे का सही अर्थ व्यक्त करता है। तो सही अर्थ व्यक्त करता है क्या, पीछा ना छुड़ाना, छोड़ना, ओके, बी राइट आंसर। अगला है विवाद का विलोम शब्द क्या होगा। विवाद का विलोम क्या होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निर्विवाद, ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि दिए गए वाक्यांश के लिए शब्द दीजिए। दिए गए वाक्यांश के लिए देना है, बताइए क्या दिया है दोस्तों। तारों भरी रात। तारों भरी रात का मतलब क्या होता है, यानी विभावरी, ओके, विभावरी, समझ रहे हैं, यानी तारों भरी रात को हम विभावरी कहते हैं। जैसे कि प्रदोष हो गया, प्रदोष किसको बोलते हैं? शाम का समय। पूर्वाह्न किसको बोलते हैं? सवेरे से दोपहर का समय। अनिश्चित यानी अर्धरात्रि, वैसे ही इसको दिया है। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है? तो उज्जवल इसमें बी नंबर का जो है सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें विलोम बताना है, जागृति का विलोम क्या होगा? जागृति का विलोम क्या होगा? तो जागृति का विलोम सुषुप्ति हो जाएगा। ओके, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला है उस विकल्प का चयन करें जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। बताइए उस विकल्प का चयन कीजिए जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। क्या राइट आंसर होगा? यानी आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाना, सी राइट आंसर हो जाएगा। ओके, यानी जूतियों में दाल बांटना का मतलब होता है आपस में लड़ाई। अगला प्रश्न हो जाएगा आपका, दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द का चयन करें। क्या है? आँख है, आँख, आँख के जैसा कौन सा शब्द है इसमें जो समान भाव उत्पन्न करता है? तो दृग होता है। ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, चार भुजाओं वाला, चार भुजाओं वाला एक सॉन्ग भी आया है। ओके, क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों? क्या होगा बताइए लोग? इसका राइट आंसर हो जाएगा चतुर्भुज। ओके, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि थोड़ा छोटा कर देते हैं, देखिए क्या है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, जिसे बुलाया ना गया हो उसे क्या बोलते हैं? जिसे बुलाया ना गया उसे क्या कहते हैं? तो उसे अनाहुत बोलते हैं। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। अंगीकार का विलोम शब्द होगा, अंगीकार का विलोम शब्द क्या होगा? तो अंगीकार का विलोम शब्द हो जाएगा आपका राइट आंसर, यानी बहिष्कार। ओके, डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला है क्या दिया है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, तो यथाशक्ति जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, इसमें भी बताइए, तो इसका भी राइट आंसर पुत्र वधु हो जाएगा। आप लोग कमेंट कर कर बताएंगे कि पुत्र वधु का मतलब क्या होता है, किसे कहते हैं, कमेंट कीजिए लोग। चलिए अगला प्रश्न देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, जिसके पार देखा जा सके उसे क्या कहते हैं? जिसके पार देखा जा सके उसे क्या कहते हैं दोस्तों? तो उसे हम लोग कहते हैं पारदर्शी। ओके, ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों, उस विकल्प का चयन कीजिए जो निम्न मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। आफत सिर पर लेना, आफत सिर पर लेना का मतलब क्या होता है? यानी झगड़ा मोल लेना। ओके, ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों, इसमें आपको बताना है दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है चुने। नियमित अभ्यास मूर्ख को भी चतुर बना देती है, कोई त्रुटि नहीं है। इसमें बताइए कौन सा ऑप्शन गलत है, एरर है, बताना है। देखिए आप देखेंगे कि इसमें कौन सा हो जाएगा आपका, यानी चतुर बना देती है। यानी देखिए बोल रहा है कि नियमित अभ्यास क्या है, एक विशेषण और संज्ञा का जोड़ है और हमेशा इसके पुल्लिंग में प्रयोग होता है। आपको पता है पुल्लिंग में होता है दोनों का प्रयोग, इसलिए अगर सही खंड में देखें तो चतुर बना देती है नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि चतुर बना देता है लिखा जाता तो बिल्कुल सही होता है। देखिए यहाँ पर ये लिखा गया है, इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है रिक्त स्थानों को पूर्ति के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। उनकी शंका डैश तुम ही कर सकते हो, उनकी शंका तुम क्या कर सकते हो, ऑप्शन में से क्या हो जाएगा, यानी समाधान, उनकी शंका का समाधान आप कर सकते हो। ओके, तो राइट आंसर। अब देखिए इंग्लिश देख लेते हैं। देखिए दोस्तों कि डायरेक्शन दिया है, in the following question four alternative are given for the item और phrase in bold. In the sentence choose the alternative which best express the meaning of the item और फ्रेज। देखिए आप लोगों में से कई लोग peon का फॉर्म भरे होंगे और कई लोग क्लर्क का भी भरे होंगे। तो जिन लोगों ने क्लर्क का भरा होगा वो peon का भी जरूर भरा होगा और स्टेनो रीडर का भी भरा होगा जिनके पास कंप्यूटर की नॉलेज होगी या सर्टिफिकेट। तो मुझे लगता है कि एक सेट से बहुत लोगों को बेनिफिट होने वाला है, क्योंकि आपको पता है peon में हिंदी पैंतीस, मैथ पैंतीस, इंग्लिश पंद्रह और पंद्रह नंबर का इंटरव्यू होगा। ओके, तो इन सब चीज़ों को ध्यान देना है। बाकी सिर्फ आपको peon वाले को जीके जीएस नहीं पढ़ना है, बाकी सारे पोस्टों में सब चीज़ वही पढ़ना है लगभग, तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान देना है। ओके दोस्तों, देखिए दिया है the mention of her former husband's name still make Rita foam at the mouth. बताइए लोग क्या राइट आंसर होगा, यानी देखिए फोम एट द माउथ का मतलब होता है to be very angry, to be very angry. तो देखिए ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि we must husband our resources against hard times. Hard times यानी हस्बैंड our resources का मतलब होता है टू यूज समथिंग। ओके, यानी carefully and make sure that you do not waste it. कहने का मतलब आप किसी तरह का नहीं कर सकते हैं समय व्यर्थ को। ओके, फालतू चीज़ें, यानी कहने का मतलब है कि आप वही चीज़ें कर सकते हैं जो सेफ हो, सुरक्षित हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। देखिए ए दिया हुआ है तो ये राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अगला देखते हैं। अगला क्या है दोस्तों, ये रहा आपके सामने। The newly elected chief minister has promised to bring about change in the state. बताइए, तो देखिए bring about to make a something happen cause को बोलते हैं। ओके, तो कॉज मतलब कारण को दर्शाता है, यानी डी राइट आंसर। जब कोई खुश होगा तो कारण होना, ऐसे फालतू में कोई हंसेगा तो जाहिर सी बात है उसे लोग पागल ही बोलेंगे। Okay, in the following question out of the four alternatives choose the one which best express the meaning of the given word. देखिए लेथल दिया है, क्या दिया है? लेथल। लेथल का मतलब होता है घातक। इसका सिनोनिम क्या होगा? यानी फर्टल हो जाएगा, डेडली भी बोल सकते हैं। ओके, तो देखिए बी दिया है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है थ्री एट मीन्स क्या होता है? धमकाना। थ्री एट मीन्स खतरा भी बोल सकते हैं। साइनोनिम इसका रिस्क, रिस्क हो जाएगा, पेरिल हो जाएगा, इंटिमिडेशन हो जाएगा। देखिए ऑप्शन में क्या क्या दिया है, तो दिया है बी नंबर का, तो बी हो जाएगा। विजिबल दिया है, विजिबल के सिनोनिम्स क्या होगा दोस्तों? विजिबल का मतलब होता है दृष्टिगोचर। इस, इसको हम और कैसे बोल सकते हैं? यानी अपेरेंट बोल सकते हैं, ऑब्वियस बोल सकते हैं, कॉन्स्पिशियस बोल सकते हैं। दोस्तों ऐसा करते हैं कि एक साइनोनिम का हम 200 साइनोनिम आपको ला देते हैं, ठीक है, कल प्रिपेयर करवा देंगे आपका साइनोनिम। ओके, साइनोनिम एंटोनिम 200, और जो इंपॉर्टेंट होगा वो आप याद कर लीजिएगा। प्राय याद नहीं करना है, देखो अगर आप याद करोगे तो कल भूल जाओगे। आप सिर्फ एक दिन कोई भी चीज़ पढ़ाई करते हो, जैसे आज आपने मेरा वीडियो stand BPSC कोई बिहार सिविल कोर्ट का मैंने बहुत ही सेट करवा दिया है, मतलब स्टार्टिंग बिहार सिविल कोर्ट से ही है, अप्रॉक्स में लगभग अब सभी का होगा, दरोगा का भी होगा, मदनी सेत पुलिस सबका होगा। तो अभी बिहार सिविल कोर्ट का सबसे ज़्यादा stand BPSC पर है, सभी प्रकाशन का है। क्या करेंगे, जो भी वीडियो आप देख रहे हैं तो देखिए हम कोई भी चीज़, ये हमारे वैज्ञानिक भी बताते हैं, अगर आप कोई एक बार वीडियो देखते हैं, एक बार पढ़ाई करते हैं और 7 दिनों के अंदर नहीं पढ़ते हैं तो जाहिर सी बात है आप ऑटोमेटिक भूल जाएंगे। इसलिए आपको क्या करना है, आज आपने पढ़ लिया तो उसको कल ही रिवीजन कर लीजिए, फिर उसको कल रिवीजन कर लीजिए, फिर उसको कल रिवीजन कर लीजिए। ऐसा करेंगे ना तो हमेशा के लिए दिमाग में फिट हो जाएगा। तो देखिए आप कुछ भूलेंगे नहीं, रिवीजन कीजिए, याद नहीं करना है। ओके, रिवीजन बहुत ज़रूरी है, रिवीजन नहीं करेंगे तो क्वेश्चन नहीं बनेगा आपसे, देख लीजिएगा। ओके दोस्तों, तो इसका क्या राइट आंसर हो जाएगा? अपेरेंट हो जाएगा, डी राइट आंसर। ओके, उसके बाद दिया है in the following question out of four alternatives choose the one which best express the opposite meaning of the word given in capital letter. चलिए बताइए, फ्रुगोलिटी लिखा हुआ है, फ्रुगोलिटी। ओके, बताइए क्या होता है इसका मतलब। देखिए फ्रुगोलिटी जो है ना आपका नाउन है, यानी जो कम खर्च करता है उसको बोलते हैं उस सेंस में। तो यानी क्या बोलेंगे, using as much money as is necessary, migration भी बोलेंगे उसे, माइग्रेशन। ओके, माइग्रेनेस। तो बताइए इसको कैसे बोल सकते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा prodigality. Okay, B right answer. चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि मिजरेबल दिया है, मिजरेबल इसका क्या होता है? देखिए मिजरेबल का मतलब आपको पता होगा बहुत से लोगों को कि यानी दुखी या जो बहुत हमेशा उदास रहता है, यानी वेरी अनहैप्पी और अनकंफर्टेबल पर्सन उसको बोलेंगे। यानी the play was a miserable failure, example मैंने बताया। इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? यानी हैप्पी के सेंस में बोलेंगे, बी राइट आंसर। ह्यूमन है, ह्यूमन इसको क्या बोलेंगे? ह्यूमन देखिए यहाँ पर एडजेक्टिव है, अब बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। इसका मतलब होता है यानी जिसके अंदर दया होता है, लविंग व्यक्ति होता है, उसको बोलते हैं। Showing kindness towards people and animal, मतलब किसी के प्रति वो दया भाव दिखाता है उसको बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी अनकाइंड। ओके, विलोम बताना है इसमें। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है दोस्तों कि in the following question out of the four alternative choose the one which best can be express substitute for the given word और sentence. One who speaks many language, यार ये तो बहुत बार बता दिए हैं, मल्टी लैंग्वेज। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद one who leaves one's country to settle in another, क्या बोलेंगे इसको? तो इसको बोलेंगे आप कि इमिग्रेंट बोलेंगे। इमिग्रेंट वैसा व्यक्ति जो दुख ए, मतलब खुद देश छोड़कर किसी अन्य देश में चला जाता है उसको बोलते हैं दोस्तों। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है कि science which deals with celestial objects and space, क्या बोलते हैं इसको? तो इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों एस्ट्रोनॉमी। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आगे देखिए, आगे क्या है? आगे है आपका कि क्या बताना है इसमें, the following question three four different word, तीन गो गलत है, ये गो आप गलत नहीं मतलब सबसे अलग होगा। क्या दिया है? चार गो। देखिए तैंतीस में चार गो ऑप्शन दिया है, बताइए। तो देखिए सेम्पटेस, समपेटेस लिखा हुआ, समपेटेस। ओके, इसके बदले आप समपेटेस लिखना चाहिए क्योंकि इसका मीनिंग हो जाएगा बहुत बहुमूल्य व्यक्ति को बोलते हैं, बहुमूल्य चीज़ को बोलते हैं। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? समपेटस, ये राइट आंसर। चौंतीस का बताइए। देखिए इसमें सही स्पेलिंग वाला कौन है? तो इसमें सही स्पेलिंग वाला देखिए कन्वेनियंस, डी राइट आंसर। पैंतीस में बताइए कौन सही स्पेलिंग वाला है? तो इसमें देखेंगे तो एग्रीमेंट। ओके, ये राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि दिया है आपका in the following question sentence are given with blanks to fill in the an appropriate word, four alternative are suggested each question choose the correct one. The king often went on a hunting dash in the nearby forest. बताइए, देखिए सही शब्द में एक्सपेडिशन बोलते हैं, मतलब अभ्यास करना, ओके, अभ्यास के सेंस में बोलते हैं। तो सही प्रयोग क्या ऐसे बोल सकते हैं, a long journey for a special purpose या a short journey that one make for pleasure. तो बता दीजिए आंसर क्या हो जाएगा, यानी एक्सपेडिशन। क्या दिया है, the ancient Indian text dash trees and plants to be animate being that should never be harmed. देखिए दोस्तों दिया है the ancient Indians text dash tree and plants to be animate beings that should never be harmed. कहने का मतलब है ट्री और प्लांट को एनिमेट बीइंग्स यानी क्या बोलते हैं दोस्तों, सजीव बोलते हैं, आप भी जानते हैं, तो हम बोलते नहीं ना है, समझते हैं ना, कंसीडर का प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। The trek manager, the trek manager dash that the trekkers rest for while before the climb. देखिए इस प्रश्न को हमें हल करने के लिए सबसे पहले रेस्ट फॉर ए व्हाइल यानी थोड़ी देर आराम करने के सेंस में बोल रहे हैं। यह संकेत दे रहा है कि ट्रैक मैनेजर ने थोड़ी देर आराम करने का आग्रह किया है, इसलिए आग्रह किया के अर्थ में क्या बोलेंगे, इंसिस्ट, इंसिस्टेड, ओके, इंसिस्टेड बोलते हैं। तो देखिए ए राइट आंसर दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि क्या दिया है, millions of people dash during the acute famine of Odisha. बताइए, देखिए इसमें कहने का मतलब है कि पहले तो जानिए फेमाइन का मतलब होता है अकाल आना, ओके, अर्थात खाने, जब अकाल आएगा तो जाहिर सी बात है खाने पीने की वस्तु की कमी होगी, स्वाभाविक सी बात है, तो लोग भूखे रहेंगे। भूखे को क्या बोलते हैं, यानी स्टार्व्ड बोलते हैं, स्टार्व्ड। देखिए कहाँ दिया है, बी में दिया हुआ था, B right answer. I am sure that my seeds dash by next week. Next week यानी अगला सप्ताह हिंदी में बोलेंगे, यानी फ्यूचर एडवर्ब ऑफ टाइम है, तो जाहिर सी बात है कि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में हम विल का प्रयोग करेंगे, will grow लेंगे, अच्छा रहेगा। तो देखिए कहाँ दिया है, सी नंबर में दिया हुआ है, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए अब आ गया सभी के लिए है, ओके दोस्तों, peon वाले सिर्फ उन, उनको लगेगा कि जी के जी एस नहीं है तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन और भी जो पचहत्तर हज़ार बहाली आने वाली है और एक लाख तीस हज़ार बहाली जो मेडिकल में आने वाली है, जो हमारे उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री ने बैठक में दो जनवरी को उन लोगों ने क्या किया था, निर्णय लिया एक लाख तीस हज़ार मेडिकल, मेडिकल में बोले तो N M, G N M, dresser, O T assistant, ये सभी लोगों का आएगा और इसमें एग्जाम वगैरह नहीं होता है, डिग्री पर होता है। ओके, पचहत्तर हज़ार आएगा आपका बहाली, उसमें बिहार पुलिस का आएगा, मदनी से दरोगा सबका रहेगा। ओके, और एसएससी का आने वाला है और पंचायती विभाग में आने वाला है। पंचायती विभाग यानी आप लोगों के आसपास में ब्लॉक होगा, ब्लॉक देखते होंगे ना, प्रखंड जिसको बोलते हैं, यानी जो मान लीजिए मुखिया होता है और काम करवाता है लोग मनरेगा वगैरह, तो उसमें बहाली आएगा। पच्चीस हज़ार बीस हज़ार की सैलरी भी होती है। इंदिरा आवास सहायक होते हैं जो घर पास करवाते हैं, तो इन सभी चीज़ों की बहाली आने, आने वाली है। तो हम बहुत जल्द आप लोगों को बताने वाले हैं, इस पर एक अलग से वीडियो बना देंगे। आप लोग की राय होगी तो कमेंट करेंगे तो ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं, इदुक्की बांध किस नदी पर बनाया गया है? इदुक्की बांध किस नदी पर बनाया गया है बताइए। तो इदुक्की बांध पेरियार नदी पर बनाया गया है। इदुक्की पेरियार परियोजना केरल राज्य में है। हीराकुंड बांध बताइए, महानदी पर निर्मित है, यह विश्व का सबसे लंबी बांध है, याद रखिएगा। हीराकुंड बांध उड़ीसा में स्थित है। नागार्जुन सागर परियोजना, अलमाटी बांध परियोजना, श्रीशैलम परियोजना एवं तेलुगु गंगा परियोजना कृष्णा नदी पर स्थित है, ये सब याद रखिएगा। चलिए अगला आप देखिए, अफ्रीका में विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? अफ्रीका में देखिए, अफ्रीका में विक्टोरिया जलप्रपात जम्बेजी नदी पर स्थित है। आपको पता है कि विक्टोरिया जलप्रपात अपना अपनी ऊंचाई के लिए विश्व प्रसिद्ध है। अफ्रीका में सबसे अधिक जल विद्युत का उत्पादन करने वाला करीबी बांध आपको पता है कौन सी नदी है? जम्बेजी नान, जम, जम्बेजी नदी है। ओके, और जम्बेजी, नाइजर, जायर, ऑरेंज ये सब क्या है? महाद्वीप पर मुख्य नदियाँ हैं, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है दोस्तों, क्या है कि इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? आपको भी पता है। ये राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजेंद्र प्रसाद। ओके, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष का नाम बताइए। बताइए, कोई जो नहीं बताएगा ना वो समझ लीजिए कि पढ़ाई नहीं करता होगा। क्या राइट आंसर होगा इसका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एनी बेसेंट। भारतीय पूछता तो सरोजिनी नायडू पूछ बताते हैं। ओके, अगला देखिए, अगला है अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य क्या होता है? अवमूल्यन देखिए, समझने वाला यहाँ सब बहुत प्रश्न बनते हैं, बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए, अवमूल्यन का मुख्य लक्ष्य निर्यात को बढ़ाना होता है। अवमूल्यन द्वारा आयातों को क्या किया जाता है, यानी उसे मोटिवेट किया जाता है ताकि वो और प्रोग्रेस करे। अब भारत में अब तक तीन बार रुपये का अवमूल्यन किया गया है। अवमूल्यन किसी मुद्रा का विनिमय मूल्यन मुद्रा की तुलना में कम कर दिया जाता है। ओके दोस्तों, देखिए दोस्तों अगला प्रश्न है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? बहुत बार पूछा गया है। पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? 1916 में दोस्तों। ओके, देखिए उच्च न्यायालय एक्ट ये कब? 1861 के तहत बना था। ओके, और लॉर्ड लॉर्ड कैनिंग उस समय गवर्नर जनरल था भारत में, उस समय बना था। ओके, और कलकत्ता बॉम्बे मद्रास प्रेसिडेंसी क्वेश्चन पूछा जाता है तो क्या बोलेंगे? बासठ, अठारह सौ बासठ बोलिएगा। प्रश्न यहाँ से भी पूछे जाते हैं। और पटना विश्वविद्यालय की बात करेगा तो क्या बोलेंगे? ये 1917 हो जाएगा, याद रखेंगे। पटना विश्वविद्यालय जो पटना का जो कॉलेज है उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई होता है। सभी S C S T O B C जितने भी छात्र होते हैं, जनरल कैटेगरी चाहे किसी भी समुदाय से आए, सभी लोगों के लिए निःशुल्क वहाँ पर शिक्षा दिया जाता है। यूपीएससी BPSC की जो तैयारी करते हैं उनके लिए। उच्च न्यायालय का वर्णन और नहीं तो नहीं पूछेगा। चलिए अगला देखिए, अगला देखते हैं दोस्तों कि भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित है? तो ये हो जाएगा आपका भाग नौ। आपको भी पता है। अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है बताइए? अशोक के शिलालेख लिपि है Brahmi. Okay, C right answer. Timur Lang ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया था? तो ये आक्रमण किया था दोस्तों तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में, बी राइट आंसर। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है कंटूर रेखा दर्शाती है। कंटूर रेखा क्या दर्शाती है? तो कंटूर रेखा आपको भी पता है, ये समुद्र तल से समान क्षेत्रों को दर्शाने वाली एक रेखा, ये राइट आंसर। दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा डैश है। दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा डैश है, क्या है? यानी ये राइट इस सॉरी रैंड हो जाएगा। ओके, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा रैंड होता है, याद रखिएगा। प्रश्न पूछा गया है बहुत बार बिहार पुलिस में और मध्य निषेध में। बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ये जो नहीं बताएगा, क्रिकेट जो देखते होंगे, मुझे पता है कि गर्ल्स लोगों को क्रिकेट बहुत कम पसंद होता है, लड़के कोई जो स्टूडेंट होंगे बॉयज़, उनको नहीं छोड़ना चाहिए क्वेश्चन। बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है बताइए? तो ये सौरव गांगुली है। ओके, ये राइट आंसर। पहले कप्तान थे, बहुत सिक्स सिक्सर लगाने में माहिर थे। ओके, बीएसएनएल के पुनरुद्धार द्वारा हेतु केंद्र सरकार ने कितनी राशि देने की घोषणा की है? कितनी दोस्त? तो ये किया था 1.64 लाख करोड़। ओके, अगला प्रश्न देखिए। अगला है कि कोई कृत्य अपराध नहीं है यदि वह किया जाता है, किया जाता है तो क्यों? यानी भारतीय दंड संहिता आईपीसी कब बना था? यानी 1860 में बना था, आपको भी पता है। और धारा 82 के अनुसार, बिरासी के अनुसार बात अपराध नहीं होगा यदि वह सात वर्षों से कम आयु का बच्चा होगा। यानी सात वर्ष का बच्चा कोई, उसका उम्र कम है, अगर वो किसी का खून भी कर देता है, अगर मर्डर भी कर देता है, तो समझ लीजिए कि उस पर दंड नहीं लगेगा आईपीसी धारा बिरासी के तहत। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है दोस्तों, देश की एकता अखंडता प्रभावित होती है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत आता है। न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत कौन आता है? यानी आपका न्यायपालिका द्वारा, यानी हाईकोर्ट विधायक विधान अधिनियमों के संवैधानिक जांच और न्यायपालिका द्वारा कार्यपालिका आदेशों की, न्यायपालिका और कार्यपालिका इन्हीं दोनों के बदौलत होता है। ओके, तो सी हो जाएगा दोनों। ओके, अगला प्रश्न देखिए, मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण का सही अनुक्रम कौन है, ये बताना चाहिए आप लोगों को। ये तो बहुत ही बायोलॉजी वाले होंगे तो बता सकते हैं, या जो टेंथ क्लास पढ़े होंगे वो आसानी से बता सकते हैं। देखिए दायां अलिंद, फिर क्या होता है दोस्तों, दायां अलिंद और दायां निलय, और फेफड़ा और बायां अलिंद, ये रुधिर परिसंचरण का सही अनुक्रम होते हैं। जैसे महाशिरा हो गया, पता है, दाहिना अलिंद हो गया, ऐसे होता है। तो इस तरह आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी दायां अलिंद, दायां निलय, फेफड़ा, बायां अलिंद दिया हुआ है, तो सी राइट आंसर। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का मान क्या होता है दोस्तों बताइए, ये तो आप लोगों को बताना चाहिए। क्या राइट आंसर होगा, तो देखिए इसका हो जाएगा, अब देखेंगे ध्यान से तो one point six ten to the power minus उन्नीस जूल, बी राइट आंसर होगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, अगला है क्या है, हवा के परागण को क्या कहा जाता है? हवा के परागण को यानी एनीमोफिली कहते हैं, सी राइट आंसर हो जाएगा। ओके अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है क्या है कि इसमें है ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा निम्न में से किस यौगिक का शोधन किया जाता है? ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा निम्न में से किस यौगिक का शोधन किया जाता है? तो ये किया जाता है बेंजोइक अम्ल। Okay, D right answer. Okay अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि बहुलक जो विशेषता बर्तनों पर न चिपकने के वाली सतह के रूप में प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे टेफ्लॉन बोलते हैं, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, मैथ आ गया आपका, देखिए बनाइए। सीमा साठ की अवनरित पर सोलह मीटर लंबी छः पतंग उड़ाती है, जमीन से कितनी ऊंचाई पर पतंग उड़ाई थी वो, इसको सॉल्व कैसे करेंगे? देखिए दोस्तों, सीमा साठ मीटर की अवनरित इंक्लाइनेशन पर साठ मीटर की लंबी कौन क्या करती है, पतंग उड़ाती है, जमीन से कितनी ऊंचाई पर पतंग उड़ रही है। देखिए वेरी सिंपल, पतंग उड़ेगी भाई, मान लीजिए आप छत के ऊपर खड़े हैं, ओके, और ये ये पतंग उड़ा रहे हैं सोलह मीटर लंबाई पर, यहाँ पर एंगल भी दे दिया है चूँकि साठ मीटर, साठ से एथी के एंगल पर, ओके, तो ये साठ हो जाएगा आपका, ओके, और चूँकि ये लंब है ये एच हो गया, तो आपको पता है कि साइन सिक्सटी यानी साइन के साथ लेकर चलेंगे इसमें तो कर्ण बटा लंब लंबाई होता है, होता है ना जी। तो कर्ण यहाँ पर साइन साठ का मान क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू होता है। अब आप लोग सॉल्व कर लीजिए कितना मान आएगा, जब इसे सॉल्व करेंगे तो इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों आठ रूट तीन metre, okay, C right answer. उसके बाद इसको सॉल्व कीजिए लोग, अठारह सौ प्लस बीस गुने बारह माइनस छः प्लस चौबीस माइनस बारह का मान क्या होगा, सॉल्व करेंगे तो इसका मान आ जाएगा आपका सोलह सौ बीस। ओके, सी राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि राम और श्याम एक काम को क्रमशः छः सही दो बटा तीन दिनों और पंद्रह दिनों में पूरा कर सकते हैं। उन्हें मिलकर चार दिन काम किया और उसके बाद राम काम छोड़कर चला गया। शेष बचे काम को श्याम अकेले कितने दिनों में पूरा कर लेगा, बताइए। देखिए राम और श्याम है, ओके, क्या करेंगे, चूँकि ये राम हो गया और ये श्याम हो गया, ओके, ये क्या करता है बीस बटा तीन दिन निकालेंगे, तीन छः अठारह, दोनों का हो गया काम। और श्याम कितने दिनों में, पंद्रह दिनों में करता है, ओके, राम बीस बटा तीन दिन में और श्याम पंद्रह पंद्रह दिन में। क्योंकि जब इनकी क्षमता निकालेंगे आप तो देखिए क्षमता निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, कार्य क्षमता सिक्सटी, ओके, निकालेंगे तो आ जाएगा। उसके बाद शेष कार्य निकालने के लिए आपको पता है क्या कीजिएगा, साठ में से इसका आएगा तो जब इसे काटेंगे तो इसका नौ क्षमता आ जाएगा, देख लीजिए गुना भाग कर कर, और इसका करेंगे तो पंद्रह चौका साठ, ओके, तो नौ चार तेरह हो जाएगा, यानी साठ माइनस तेरह और गुने चार, तो साठ में से तेरह घटा दीजिए और चार कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर दो दिन आएगा, ओके। अगला प्रश्न देखिए, अगला है तीन वर्ष के छः वार्षिक ब्याज दर पर एक राशि पर साधारण ब्याज छः हज़ार सात सौ पचास रुपये हो जाता है। यदि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है तो इसी राशि पर इस दर पर इतने ही समय में चक्रवृद्धि ब्याज निकटतम डैश है, क्या हो जाएगा, सॉल्व कीजिए। इस तरह के सवाल के लिए क्या करेंगे, आपको साधारण ब्याज बराबर रेट जो होगा वो बराबर होगा, ओके, तो क्या हो जाएगा, यानी तीन गुने छः अठारह हो जाएगा। ऐसे निकालेंगे जो दिया है तीन वर्ष और छः, यानी आर टी के फॉर्म में लेकर चलेंगे तो ये अठारह वर्ष हो जाएगा। उसके बाद निकाल लीजिए आप, निकालिए, निकालेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, फिर अठारह परसेंट का बराबर है कितना आपका छः हज़ार सात सौ पचास का, तो सौ परसेंट पर लेकर चलेंगे तो सौ परसेंट का क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी सड़सठ सौ पचास अब बटा अठारह गुने सौ हो जाएगा, ओके। जब इसे काटेंगे, जब इसे काटेंगे तो आप काट कर देखिए कितना आ रहा है, तो काटेंगे तो सैंतीस सौ पचास हो जाएगा, ओके। और सैंतीस सौ पचास आपका मूलधन हो गया। अब आप सी आई निकाल लीजिए आसानी से, ओके, आसानी से निकाल लेंगे, आएगा एगो सी आई निकालेगा, एगो साधारण ब्याज मान निकल जाएगा। तो देख लीजिए कितना आंसर आ रहा है, इकहत्तर सौ तिरसठ समथिंग आएगा, ओके। तो राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए, अगला है चौबीस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग ए बी सी डी में, ये बताइए, ये आप लोग को बताना है। देखिए इस तरह के सवाल में आपको क्या करेंगे, एक फिगर बना लीजिए, ए बी सी डी हमारा हो गया, चूँकि बोल रहा है सब कोण का क्या, यानी पी डी सी बनाता है, ओके। तो यहाँ पर एक पी डी सी हम बना देते हैं, ये बन गया हमारा।
डी और सी बन गया, यहाँ पर पी हो गया, और ये आपका ए बी सी डी हो गया। चूँकि ये सब परपेंडिकुलर है यानी नब्बे डिग्री है। ओके दोस्तों, अब आसानी से आपको पता है त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, यानी ए बी सी डी बटा टू। इस पर बैठा दीजिए दोस्तों, यानी चौबीस गुने चौबीस, सबका भुजा तो बराबर ही होगा। कितना आंसर आएगा कीजिएगा लोग तो दो सौ अट्ठासी। ओके, तो ए राइट आंसर। वह सबसे छोटा पूर्णांक क्या है जो पाँच पाँच आठ और पंद्रह का गुणज है, पाँच आठ और पंद्रह का, तो एलसीएम निकाल लीजिएगा, चुपचाप आ जाएगा, एक सौ बीस राइट आंसर आ जाएगा। इसमें भी कुछ नहीं है, बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट का दो क्रमिक छूट के समतुल्य का एकल छूट कितना होगा। तो इस तरह के सवाल के लिए क्या कर मैंने बताया था कि हमेशा कीजिएगा बीस आ क्या करना है प्लस पंद्रह के साथ लेकर चलिएगा, और यहाँ पर प्लस है। ओके, बीस प्लस पंद्रह कितना हो गया दोस्तों, यानी फोर्टी फाइव। और फिर इसी के साथ निकालना है बीस गुने पंद्रह, अब बटा में क्या हो जाएगा सौ। अब निकाल दीजिए दोस्तों, आसानी से मान आ जाए। कितना आंसर आया निकालिए, क्या राइट आंसर होगा, यानी बत्तीस परसेंट आएगा। आप लोग सॉल्व करेंगे तो राइट आंसर देखिए सी दिया हुआ है। देखिए जहाँ जहाँ आवश्यकता पड़ेगा मुझे फास्ट, देखिए ज़्यादा ऐसे करेंगे तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगा दोस्तों। ओके, इसलिए थोड़ा आप लोग सपोर्ट कीजिए, जल्दी जल्दी करते हैं। देखिए चार संख्याओं का औसत तीस है और पहली संख्या शेष संख्याओं के योग के एक बटा तीन भाग के बराबर है। पहली संख्या ज्ञात कीजिए, पहली संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस तरह का जब भी सवाल रहेगा, तीन संख्याओं का योग पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा आपका थ्री एक्स हो जाएगा। ओके, उसके बाद पूछ रहा है पहली संख्या, तो पहली संख्या चार संख्या, पहली संख्या से संख्या होगी, यानी पहली संख्या यहाँ पर इसको मिटा देते हैं। देखिए पहली संख्या क्या हो जाएगा थ्री एक्स का एक बटा तीन, यानी आपका एक्स आ गया, ये पहली संख्या क्या आ गया। ओके, चूँकि आप पूछ रहा है कि संख्याओं का योग, तो संख्याओं का योग औसत गुणे संख्या हो जाएगा, यानी संख्याओं का योग निकालेंगे तो एक्स प्लस थ्री एक्स बराबर तीस गुने चार हो जाएगा। चौथा पूछ रहा है, ओके चार संख्या है तो क्या हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा। समझ में आया? चूँकि अब देख लीजिए फोर एक्स हो जाएगा, फोर एक्स आप भी कर सकते हैं, फोर एक्स बराबर एक सौ बीस काटिए तो कितना मान आ जाएगा, एक्स का मान, एक्स का मान तीस आ जाएगा। तो पहली संख्या आपका ए हो गया राइट आंसर। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि अमित ने पचास किलोमीटर की दूरी नौ घंटे में तय की, उसने पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आंशिक दूरी पैदल और दस किलोमीटर की चाल से आंशिक दूरी साइ-, साइकिल द्वारा तय की। साइकिल द्वारा उसने कितनी दूरी तय की बताइए। तो देखिए इसने तय की, बताइए इसका क्या राइट आंसर होगा। सॉल्व कीजिए लोग, जल्दी जल्दी सॉल्व कीजिए, क्या राइट आंसर होगा इसका। एक्स किलोमीटर दूरी मान लीजिए, पैदल तय की गई दूरी यानी पचास माइनस एक्स हो जाएगा। ओके समझिए, समझ लीजिएगा तो आप आसानी से। प्रश्न से चलेंगे तो पचास माइनस एक्स बटा पाँच हो जाएगा, फिर प्लस एक्स बटा दस बराबर किसके, नौ के बराबर हो जाएगा। हम हिंट दे देते हैं, बना लीजिएगा लोग। पचास माइनस एक्स बटा पाँच प्लस क्या हो जाएगा, एक्स बटा दस बराबर नौ। अब सॉल्व कीजिए क्या राइट आंसर होगा, जब इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा दस। ओके, देखिए डी नंबर में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है एक दुकानदार तीन सौ में दो पुस्तकें खरीदता है। वह पहली पुस्तकों को बीस परसेंट के लाभ पर तथा दूसरी पुस्तक को दस परसेंट के हानि पर बेचता है। यदि पूरे लेन देन में न लाभ होता है और ना ही हानि तो पहली पुस्तक का विक्रय मूल्य क्या होगा दोस्तों, बताइए बताइए। देखिए इस तरह के जब भी सवाल होगा तो क्या करेंगे, चूँकि पूछ रहा है कि बीस परसेंट के लाभ पर एगो दस परसेंट पर, ओके, यानी बीस और दस, यानी बीस और दस का खेल हो रहा है यहाँ पर। चूँकि कितना यूनिट, तीन यूनिट, यूनिट की बात हो रही है, तीन गो यूनिट हो रहा है हमारा, तो तीन यूनिट पर क्या तीन सौ हो रहा है। ओके, तीन सौ रुपया दे रहा है, तीन गो चीज़ खरीदता है तो चूँकि तो तीन सौ हुआ तो एक गो यूनिट पर निकालेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, सौ रुपया आ जाएगा जी। जाहिर सी बात है, तो पहली पुस्तक का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, यानी बीस परसेंट के लाभ पर तो सौ गुने एक सौ बीस होगा ना जी, कितना हो जाएगा तो एक सौ बीस हो जाएगा। ओके, तो राइट आंसर देखिए कहाँ दिया हुआ है, एक सौ बीस, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों, ए और बी गोलों को आयतन, गोला है कोई, उसका आयतन है एक सौ पच्चीस रेशियो चौंसठ का अनुपात में है। यदि ए और बी की त्रिज्या का योग छत्तीस सेंटीमीटर है तो ए का पृष्ठीय क्षेत्रफल डैश सेंटीमीटर स्क्वायर होगा दोस्तों, बताइए क्या राइट आंसर होगा। देखिए यहाँ पर समझने का खेल है, मान लीजिए ये गोला हो गया वी बी का और ये वी ए का हो गया। ओके, चाहे आप इसको पलट कर भी लिख सकते हैं ऐसे वी ए या वी बी, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, चूँकि पूछ रहा है अनुपात में तो एक सौ पच्चीस ऐसे लिख सकते हैं, एक सौ पच्चीस बटा चौंसठ, आप बोलेंगे बिल्कुल लिख सकते हैं। चूँकि बोल रहा है क्या बी के त्रिज्याओं का एक छत्तीस सेंटीमीटर है, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं R two by R, R one by R two, क्या हो जाएगा क्यू के फॉर्म में। यदि ए और बी के त्रिज्याओं का एक छत्तीस सेंटीमीटर है, पृष्ठीय क्षेत्रफल स्क्वायर में पूछ रहा है, तो यहाँ पर इसलिए मैंने लिखा है चूँकि एक सौ पच्चीस बटा हमें चौंसठ दिया हुआ है तो निकालना पड़ेगा ना जी। तो आपको भी पता है पाँच गुने पाँच के पाँच पंजे पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, इसलिए मैंने इसे लिखा दोस्तों। समझ गए क्यों लिखा, अब समझ गए होंगे। पाँच बटा चार इतना आ गया, अब सॉल्व कीजिए आप लोग कितना आ गया इतना अब बता दिए। छत्तीस गुने पाँच बटा पाँच प्लस चार कीजिएगा तो आराम से आंसर, आंसर आ जाएगा आपका। राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी इसका सोलह सौ पाई आ जाएगा, बी राइट आंसर। इसमें बताइए एक्स प्लस, इसको तो मैंने बता दिया, इसमें कुछ आप लोग ये बताइए, प्रश्न मैंने मैथ का क्लास लिया था अलजेब्रा का, तो उसमें इस ट्रिक मैंने बताया था, सिर्फ पाँच सेकेंड में आप लोग बता दीजिएगा। बताइए क्या राइट आंसर होगा इसका। जब इसे सॉल्व करेंगे लोग तो इसका राइट आंसर आ जाएगा, बताइए कितना आएगा, यानी सात सौ चौबीस आएगा दोस्तों। ओके, सी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है यदि पाँच अंक वाली संख्या six seven six y into three seven y और एक ग्यारह से विभाज्य है तो three x minus five y का मान ज्ञात करें। ये थोड़ा सा बताइए लोग आप, एलसीएम निकालिए, कुछ नहीं बताना क्या है, एलसीएम निकालिए, तीन सात ग्यारह का एलसीएम निकालिए, तीन सात ग्यारह का एलसीएम निकालिए और जितना आएगा उसमें से दो सौ, यानी जितना आएगा एलसीएम निकालिए। एलसीएम निकालेंगे तो आएगा आपका दो सौ इकतीस। ओके, दो सौ इकतीस आ गया। अब दो सौ इकतीस को किससे भाग देना है, यानी एक्स वाई के जगह पर क्या संख्या रहेंगे, तो आप जीरो जीरो मान लीजिए। ओके, जीरो जीरो रख कर दो सौ इकतीस से भाग दे दीजिए, यानी दो सौ इकतीस से यानी सिक्स सेवन सिक्स, एक्स का मान आप जीरो वाई का मान जीरो रख दिए। अब यहाँ पर क्या करेंगे, भाग दीजिए, इसको भाग दीजिए दो सौ इकतीस से, जितना शेषफल आएगा शेषफल आपका एक सौ अड़तालीस आ जाएगा। तो दो सौ इकतीस में से एक सौ अड़तालीस को घटा लीजिए। ओके, घटा कर यानी आपका एक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ इकतीस माइनस एक सौ अड़तालीस, यानी एटी थ्री आ गया, यानी एक्स बराबर एट और वाई बराबर थ्री हो गया। ओके, यानी एक्स वाई का मान, एक्स वाई का मान आपका आ जाएगा एटी थ्री, तो एक्स का मान एक्स और वाई का मान थ्री ऐसे। ओके, समझ गए, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नौ। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है three x minus five y के फॉर्म में लिखेंगे तो उतना आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों, बहुत लोगों को समझ में नहीं आएगा तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगा। ओके दोस्तों, इसलिए थोड़ा फास्ट चलना पड़ेगा। ए और बी दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात आठ है। यदि ए और बी में से प्रत्येक पाँच जोड़ा जाता है तो ए और बी का अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, दो अनुपात तीन हो जाता है। ए और बी का योगफल ज्ञात करें। बहुत ही आसान प्रश्न है, समझना है सिर्फ। देखिए आप क्या करेंगे इसमें, मान लीजिएगा कि संख्या ए और बी क्रमशः क्या हो जाएगा, फाइव एक्स और एट एक्स हो जाएगा। ओके, चूँकि पूछ रहा है प्रश्न से, देखिए प्रश्न से खेल देखिए इसमें क्या पाँच जोड़ा जाता है, यानी फाइव एक्स प्लस फाइव फिर एट एक्स प्लस फाइव कितना प्राप्त होता है, दो बटा तीन। अब आगे बताना पड़ेगा कि आप लोग सॉल्व कीजिएगा, सॉल्व कीजिए करेंगे तो कितना राइट आंसर आएगा, यानी इसका राइट आंसर आ जाएगा पैंसठ। ओके, ये राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि एक माँ और उसका बेटी का वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात एक है, पाँच वर्ष बाद वह अनुपात चार अनुपात एक हो जाता है, उनके वर्तमान आयु का अंतर ज्ञात कीजिए। वर्तमान आयु का तो क्या करेंगे, चूँकि माँ की वर्तमान आयु इसमें क्या मानेंगे, सेवन एक्स। ओके, चूँकि फिर पूछ रहा है बेटी की वर्तमान आयु आप एक्स मानेंगे चूँकि सात गुना है। ओके, समझ रहे हैं। अब प्रश्न से चलेंगे, पूछ रहा है क्या कि पाँच वर्ष बाद, यानी पाँच वर्ष बाद यानी seven x, seven x plus five हो जाएगा, और एक्स में भी यानी बेटी में भी जोड़ेंगे एक्स प्लस फाइव, कितना हो रहा है अनुपात, यानी चार, यानी चार बटा एक मान सकते हैं। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए दोस्त, आसानी से निकल जाएगा। जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन काट कूट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा तीस। ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है रीजनिंग आ गया। रीजनिंग में पूछेगा, peon में नहीं पूछा जाएगा लेकिन इसमें पूछेगा। देखिए A B C D E F अनियमित क्रम में एक गोला क्या करता है एक गोला, एक गोल मेज के चारों ओर समान अंतर पर रखी हुई है। छह कुर्सियों पर इस प्रकार बैठे हैं कि ए डी ई के बीच में सी डी के सामने है तथा डी और एफ पड़ोसी नहीं है। तो बताइए क्या, देखिए इस तरह के प्रश्न में क्या करेंगे, सबसे पहले एगो फिगर बना लीजिए, आपको आसानी समझ में आएगा। क्योंकि क्या बोल रहा है, ए ए एफ के साथ मिला लीजिए, ओके। उसके बाद बोल रहा है डी सी के साथ, यानी डी सी। उसके बाद क्या बोल रहा है, बी ई के साथ, यानी ई ए बी हो गया। उसके बाद क्या बोल रहा है, इतना ही बोल रहा है। क्योंकि अब क्या कर रहा है, ए एफ के साथ, बी ई के साथ और डी सी के साथ, डी सी के साथ, ओके। तो आप आरेख को ऐसे बनाकर देखेंगे तो बी ई के सामने बैठा हुआ है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें, यानी बी ई के सामने बैठा है तो डी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि साल 2018 का कैलेंडर किस काल के समान होगा? साल 2018 का कैलेंडर किस साल के समान होगा, बताइए लोग, सॉल्व कीजिए लोग। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी, ओके, 2007 बता दिया है मैंने। उस विकल्प का चयन करें जिसमें दिए गए शब्दों के बीच सही संबंध है, जो नीचे दिए गए दो शब्दों के बीच है। क्या दिया है, गेंडा सिंह, हम लिख देते हैं गेंडा सिंह। उसके बाद क्या है, गेंडा सिंह है, ओके। चूँकि जिस प्रकार गेंडा का खासियत सिंह यानी बहु बहुत सारे उसके क्या होते हैं, बहुमूल्य होते हैं, उसी प्रकार आप देखेंगे गधा को रेंकना लिखा, हाथी को राज क्या, हाथी हाथी का राजदंत, गाय का बछड़ा और कुत्ता का भौंकना। अब बताइए इसमें से देखिए तो हमारा हो जाएगा हाथी का, हाथी को क्या बोलते हैं, यानी गजदंत बोलते हैं, ओके, गजदंत लिखा हुआ है तो सी राइट आंसर हो जाएगा, इसका संबंध है इसके साथ। अगला प्रश्न देखिए, दिए गए विकल्प में से संबंधित अक्षर को चुनिए। नंबर अन मतलब दिया है, नंबर को आप ऐसे लिख सकते हैं तो घोस्ट को कैसे लिखेंगे बताइए। तो देखिए सबको पलट दिया है, एन को एन और एम को एम, बी को बी, ई को ई, आर को आर, ओके. तो उसी तरह घोस्ट को क्या, एच को एच, जी को G, H G S O T, H G S O T, H G S O T, देखिए कहाँ है तो सी नंबर में, ओके, सी राइट आंसर। यदि किसी निश्चित संकेतिक भाषा में इम्पटी को N F O Z U लिखा जाता है तो देखिए इस तरह के सवाल को बनाने के लिए ना आपको अल्फाबेट इसका सिंबल याद होना चाहिए कि ए कितने नंबर पर आता है, बी कितने नंबर पर आता है, जेड कितने नंबर पर आता है, सभी तरह से इसको लिख लेना है। जैसे मान लीजिए ई एफ कितना अंतर हो रहा है एफ ई एफ के बीच एक का, एक का हो रहा है। और उसी तरह एम एन, एम एन देखिए तो एम एन का एक, एक का डिफरेंस हो रहा है। पी ओ है तो पी ओ में देखिए, पी ओ में माइनस वन का अंतर हो रहा है। उसी तरह है ना जी, टी यू है तो टी यू में देखिए एक्स जेड वाई देखिए, वाई जेड देखिए, तो यानी एक एक का माइनस और प्लस का अंतर है। तो उसी तरह अगला हो जाएगा हमारा क्या, यानी राइट आंसर आप J L S, J L S T F हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है अंग्रेजी वर्णमाला में प्रत्येक वर्णमाला में प्रत्येक अक्षर के लिए विषम संख्या नियत की गई है, जो ए बराबर वन, बी बराबर थ्री। यदि उसी के अनुसार होटल शब्द के लिए अक्षरों का कुल मान कितना होगा बताइए जी। आराम से निकाल लेना है, चूँकि ए को आपको पता है एक नंबर पर है, बी यानी दो गुने दो, उसी प्रकार आपको निकालना है। बताइए। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सॉल्व करेंगे तो एक सौ पंद्रह। ओके, बी राइट आंसर। देखिए एगो हिंट देते हैं, एच आपके कितने नंबर पर आता है आठ। ओके, आठ गुने दो माइनस वन, इसी फॉर्मूले पर जैसे एच के बाद क्या है आपका ओ है, ओ कितने नंबर पर है पंद्रह, पंद्रह गुने दो, उसके बाद माइनस वन लेकर चलिए इसी तरह बनाइए, निकल जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है इसमें आपका क्या हो जाएगा, देख लीजिए आप लोग खुद बनाइए। वृत्त दिया है और पत्रकारों का प्रतिनिधित्व करता है आरेख, त्रिभुज महिलाओं का प्रतिनिधित्व करता है और आयत शहरी निवासियों का प्रतिनिधित्व करता है। दी गई संख्या उस विशेष वर्ग के व्यक्तियों की संख्या को दर्शाता है। कितनी पत्रकार या महिलाएं तो हैं लेकिन शहरी निवासी नहीं। रीजनिंग है, बताइए क्या राइट आंसर होगा। देखिए अब सॉल्व करेंगे, इस तरह से फिगर बनाएंगे। चूँकि बोल रहा है पत्रकार, तो ये पत्रकार लोग हो गए। चूँकि पूछ रहा है कुछ महिलाएं भी हैं, तो हम क्या कैसे कर लेंगे। कुछ शहरी निवासी पूछ रहा है तो हम क्या शहरी निवासी इसमें शामिल हो जाएगा। कुछ महिलाएं भी हैं तो आपका ऐसे हो जाएगा। यानी देखिए ये हिस्सा भी ये शामिल हो रहा है, यानी तो स्पष्ट देखेंगे ध्यान से तो अठारह पत्रकार और लेकिन शहरी निवासी नहीं है, अठारह ही ना है, चूँकि यहाँ पर अठारह दिया है पत्रकार, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए यहाँ फिगर में देखिए ध्यान से, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, यानी अठारह, सी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि वृक्षों की एक पंक्ति में एक वृक्ष दोनों सिरों से पांचवी है, तो बताइए कि पंक्ति में कुल कितने वृक्ष हैं। पंक्ति में बताना है वृक्षों की कुल संख्या। तो देखिए वृक्षों की कुल संख्या आपका हो जाएगा नौ answer. Okay, right answer B हो जाएगा, पाँच प्लस पाँच और माइनस वन करेंगे। अगला प्रश्न देखिए, पाँच व्यक्ति है A B C D E और उत्तर दिशा के मुंह करके एक पंक्ति में इस प्रकार बैठे हैं कि डी सी के बाईं ओर और बी ई के दाईं ओर और ए सी के दाईं ओर और बी डी के बाईं ओर है। यदि ई पंक्ति के एक छोर पर बैठा है तो पंक्तियों के बीच कौन बैठा है, कौन बैठा है दोस्तों? तो ये राइट आंसर हो जाएगा, इसका निकालेंगे तो आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। देखिए कैसे निकालेंगे, E B D C A ऐसे बनाएंगे। देख लीजिए अब बताते हैं आपको, ये हो गया ऐसे। अब देख लीजिए, पता कीजिए कौन किसके तरफ बैठा है, तो डी देख लीजिए ना। समझ कंप्यूटर का प्रश्न आ गया, गणना और तुलना करने के लिए का उपयोग होता है, किसका उपयोग होता है? ये उपयोग होता है दोस्तों ए एल यू का, ए राइट आंसर। ओके, उसके बाद है दोस्तों क्या है कि कंप्यूटर प्रणाली में निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो इसमें आपका M S office operating system है। ओके, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला है कि प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी का संक्षिप्त संक्षिप्त नाम क्या है या रूप क्या है? तो इसका हो जाएगा PROM. Okay, A right answer. किसी विशिष्ट फाइल का नाम बदलने के लिए किस फंक्शन का प्रयोग किया जाता है, किस फंक्शन का प्रयोग किया जाता है? तो ये फंक्शन प्रयोग होता है एफ टू का हम प्रयोग करते हैं। ओके, राइट आंसर डी। अगला है दोस्तों कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल में क्लिप बोर्ड की सामग्री को स्पष्ट करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है, किसका? तो ये प्रयोग किया जाता है कंट्रोल प्लस we का, बी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा ऑफिस पैकेज नहीं है, कौन सा पैकेज नहीं है? तो ये आपको पता है कि quantum. Okay, C right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला है कि इंटरनेट का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल क्या है? तो आपको पता है इसको हम बोलते हैं टी सी पी बटा I P. Okay, ये राइट आंसर हो जाएगा, ऐसे ही फॉर्म में रहता है। यदि आप एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस ए कुंजी का प्रयोग करते हैं तो आप क्या करने का प्रयास कर रहे हैं दोस्त, क्या करने का प्रयास कर रहे हैं? तो आप करने का प्रयास कर रहे हैं कि यानी फाइल में मौजूदा संपूर्ण टेक्स्ट को सिलेक्ट करने का प्रयास कर रहे हैं, तो ये राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि ब्लिंकिंग पॉइंट जो टेक्स्ट में आपकी पोजीशन को दर्शाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं कर्सर, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि डिबगिंग कौन सी प्रक्रिया है, डिबगिंग कौन सी प्रक्रिया है? तो ये हो जाएगा एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में त्रुटियों को जांच करना। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि क्या है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के नेटवर्क को लॉन्ग हॉल नेटवर्क भी कहा जाता है? तो हम लोग इसे कहते हैं वैन। ओके, ये राइट आंसर। उसके बाद है डैश का अर्थ उन अवांछित वाणिज्यिक ईमेल से जिनके इंटरनेट पर बाढ़ रहता है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें हम लोग कहते हैं spam. Okay, C right answer हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों एम एस वर्ड 2010 में डॉक्यूमेंट में एक से ज़्यादा क्या है पिक्चर को सिलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है, करते हैं, तो इसका हम लोग प्रयोग करते हैं कंट्रोल का। ओके, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में रिपेल्स विकल्प उपलब्ध है, तो ये उपलब्ध होता है एडिट मेनू पर। ओके, एम एस वर्ड दो हज़ार दस में कौन सा टैब पर क्लिक करने पर ओपन कमांड आती है, तो ये आती है दोस्तों आपको पता है फाइल टैब के पास। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा आज का टेस्ट सीरीज़ यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होता होगा होगा तो आप क्या करेंगे, लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करेंगे दोस्तों। ओके, और इसको अपने दोस्तों के पास भी शेयर करेंगे। और फिर हम मिलते हैं ए, कल के वीडियो में नए टेस्ट सीरीज़ में। आप उम्मीद करते हैं आप लोग पढ़ाई करेंगे और स्वस्थ रहेंगे, फिट रहेंगे। सभी दोस्तों को गुड नाइट, बाय बाय।